नमस्कार हमारे प्यारे सभी साथियों को। दोस्तों Beltron data entry operator class day seven में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज का क्लास काफी इंपॉर्टेंट होने जा रहा है, क्योंकि दोस्तों आज के क्लास में इनपुट और आउटपुट से आउटपुट से संबंधित हम लोग पढ़ने जा रहे हैं और इनपुट और आउटपुट से संबंधित एक ना एक प्रश्न आपको निश्चित रूप से आपके एग्जाम में देखने को मिलेगा। तो चलिए दोस्तों हम लोग आगे बढ़े। उससे पहले दोस्तों मैं आप सभी को बताना चाहूंगा कि अगर आप अभी तक जो है हमारे इस नोट्स को परचेस नहीं किए हैं तो अभी के अभी आप जो है इस वेबसाइट पर जाकर, यानी कि W W W dot helping Gaurav dot com के वेबसाइट पर जाकर इस आप जो है नोट्स को परचेस कर सकते हैं। उसके आगे दोस्तों हम लोग आगे बढ़े तो सबसे पहले हम लोग पेज नंबर 22 पर पहुंचेंगे, क्योंकि दोस्तों पेज नंबर 22 का हम लोग कुछ हिस्सा कवर कर लिए थे और आज हम लोग basic of hardware and software के बारे में बात करेंगे। उससे पहले दोस्तों मैं आप सभी को बताना चाहूंगा कि अगर आप अभी तक जो है Helping Gourav यूट्यूब चैनल को SUBSCRIBE नहीं किए हैं तो लाल कलर के SUBSCRIBE बटन को दबाकर हमारे चैनल को SUBSCRIBE कर ले और बगल के बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूले। जैसे दोस्तों आप लोग बगल के बेल आइकन को दबा देंगे तो जैसे मैं यूट्यूब पर वीडियो अपलोड करूंगा आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन जाएगी, सूचना जाएगी और आपका कोई भी क्लास मिस नहीं होगा। तो दोस्तों उम्मीद करेंगे ये सारा चीज आप समझ गए होंगे। अब हम लोग बात करते हैं basic of hardware and software. दोस्तों ये काफी इंपॉर्टेंट क्लास आज आपका होने जा रहा है। दोस्तों कंप्यूटर के भौतिक भागों को हार्डवेयर कहा जाता है। भौतिक भागों मतलब जिसको हम लोग छू सकते हैं, ठीक है, या फिर कंप्यूटर के वे पार्ट जिन्हें हम टच कर सकते हैं। जैसे हमने बताया आपको जिसको टच कर सकते हैं, छू सकते हैं, वो हम लोग का क्या कहलाता है, हार्डवेयर कहलाता है। और सॉफ्टवेयर क्या है ये भी आपको आगे की क्लास में बताएंगे। सभी हार्डवेयर पार्ट कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? जिसको हम लोग टच कर सकते हैं वो सभी हार्डवेयर पार्ट कहलाते हैं। कंप्यूटर में कई अलग अलग प्रकार के हार्डवेयर कंपोनेंट होते हैं। उन सभी कंपोनेंट को मदरबोर्ड के साथ जोड़ा जाता है। जैसे जैसे में क्या, तो आप देख सकते हैं जैसे में माइक्रो प्रोसेसर है, हार्ड डिस्क है, फ्लॉपी डिस्क है, ऑप्टिकल डिस्क है, मॉनिटर है, कीबोर्ड है, प्रिंटर है और इसके अलावा अन्य बहुत सारी चीजें हैं। कंप्यूटर के हार्डवेयर पार्ट को चार भागों में बांटा गया है, जो नीचे आईपीओएस के चार्ट में बताया गया है। दोस्तों ये जो चार्ट है आईपीओएस चार्ट, ये काफी इंपॉर्टेंट है और इस चार्ट से एक प्रश्न 110% पूछा जाएगा। आप इस चीज को नोट कर लीजिए, 110% एक प्रश्न कहीं ना कहीं आपके एग्जाम में आने जा रहा है। तो इस चार्ट को आप लोग बहुत अच्छे से समझ लीजिएगा। इस चार्ट के अंतर्गत आप देख सकते हैं इनपुट आता है, आउट प्रोसेसर आता है, आउटपुट आता है और स्टोरेज आता है। और इसी चार में से आपको एक ना एक प्रश्न देखने को मिल सकता है, हो सकता है दो भी आपको देखने को मिल जाए। सबसे पहले हम लोग बात करेंगे इनपुट। आपके एग्जाम में अक्सर पूछा जाता है कि निम्न में से कौन एक इनपुट डिवाइस है। आपको जो है तीन जो है आउटपुट डिवाइस का ऑप्शन दे देगा और एक आपको इनपुट का दे देगा, तो आपको याद रखना है इनपुट। उसी तरह पूछा जा सकता है आपसे कि निम्न में से कौन से एक आउटपुट डिवाइस है। इसमें आपको तीन जो है इनपुट डिवाइस का आपको ऑप्शन दे देगा और एक कोई आपको आउटपुट का दे देगा, ये आपको समझना है। उसका दोस्तों आपको दे देगा निम्न में से कौन एक स्टोरेज डिस्क है, उसमें आपको एक ऑप्शन ये दे देगा, बाकी तीन ऑप्शन में से आपको ये सब मिला करके दे देगा। तो आपको समझना है कि कौन क्या है, ये काफी इंपॉर्टेंट क्लास होने जा रहा है। तो इनपुट कीबोर्ड जो है एक इनपुट डिवाइस है। कीबोर्ड क्या है, एक इनपुट है। कीबोर्ड से जैसे हम लोग कुछ टाइप करते हैं एबीसीडी, वो आपको स्क्रीन पर दिखता है, यानी कि इन करता है, तो इनपुट डिवाइस कौन है, कीबोर्ड। उसके अलावा दोस्तों माउस क्या है, तो माउस भी एक इनपुट डिवाइस है।
उसके बाद दोस्तों ओसीआर, ओसीआर क्या है? तो ओसीआर भी एक इनपुट डिवाइस है। अब दोस्तों यहाँ पे ओसीआर का फुल फॉर्म क्या होगा, ये काफी इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैं बता रहा हूं आपको। ऑप्टिकल कैरेक्टर रिकॉग्निशन, ओसीआर का फुल फॉर्म क्या होता है? ऑप्टिकल कैरेक्टर रिकॉग्निशन, ठीक है। बीसीआर भी क्या है? एक इनपुट डिवाइस है। बीसीआर का फुल फॉर्म क्या होता है? तो बार कोड रीडर। बीसीआर का फुल फॉर्म क्या होता है? बार कोड रीडर। और बीसीआर क्या है? एक इनपुट डिवाइस है। ओएमआर क्या होता है? ओएमआर क्या होता है? ऑप्टिकल मार्क रीडर होता है, ऑप्टिकल मार्क रीडर होता है। और ओएमआर क्या है? ये भी एक इनपुट डिवाइस है। एमआईसीआर क्या है? तो एमआईसीआर भी एक इनपुट डिवाइस है। इसका फुल फॉर्म क्या होता है? मैग्नेटिक इंक कैरेक्टर रिकॉग्निशन, ठीक है, याद आपको रखना है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे स्टाइलस जो है, स्टाइलस भी एक इनपुट डिवाइस है। यहाँ पे आपको एग्जांपल में देखने को मिल सकता है, स्टाइलस पेन भी लिखा हुआ आपको दिखेगा। क्या दिखेगा? स्टाइलस या फिर स्टाइलस पेन। तो याद रखना है स्टाइलस या स्टाइलस पेन जो होता है वो एक इनपुट डिवाइस होता है। स्कैनर क्या है? स्कैनर एक इनपुट डिवाइस है। कोई भी हार्डवेयर हार्ड कॉपी जो रहता है उसको हम लोग स्कैनर में डालकर स्कैन करते हैं और उसको कंप्यूटर पर हम लोग लेकर के आते हैं। तो स्कैनर क्या है? एक इनपुट डिवाइस है। जॉयस्टिक क्या है? तो जॉयस्टिक भी एक इनपुट डिवाइस है। वेब कैम क्या है? तो एक इनपुट डिवाइस है। लाइट पेन जो होता है वो क्या है? एक इनपुट डिवाइस है। ट्रैक बॉल क्या होता है? एक इनपुट डिवाइस होता है। टच पैड, यानी कि आप देखते होंगे लैपटॉप में जो एक टच पैड रहता है जो माउस का काम करता है, माउस ही एक तरह का होता है, उसको क्या कहते हैं हम लोग? इनपुट डिवाइस कहते हैं। क्योंकि आप देख सकते हैं माउस इनपुट डिवाइस होगा तो टच पैड भी जो होगा, क्योंकि टच से भी हम लोग माउस का काम करते हैं, वो भी एक इनपुट डिवाइस इनपुट डिवाइस होगा, ठीक है। उसके बाद बायोमेट्रिक, बायोमेट्रिक जिसमें आप थंब लगाते हैं, आपका ऑफिस में अटेंडेंस बनता है, वो क्या होता है? वो भी एक इनपुट डिवाइस होता है, ठीक है। माइक्रोफोन क्या होगा? माइक्रोफोन भी एक इनपुट डिवाइस होगा। उसके अलावा दोस्तों टच स्क्रीन, जैसे देखते हैं आप टच स्क्रीन लैपटॉप चलाते हैं या फिर टच स्क्रीन मोबाइल चलाते हैं, तो टच स्क्रीन क्या होता है? एक इनपुट होता है। इसमें काफी कंफ्यूजन होता है और ये टच स्क्रीन वाला जो ऑप्शन है ये आपको एग्जाम में पूछ लिया जाता है, क्योंकि टच स्क्रीन काफी कंफ्यूज करता है स्टूडेंट को कि ये आउटपुट है या फिर इनपुट है। तो याद रखिएगा टच स्क्रीन जो होता है वो भी एक इनपुट डिवाइस होता है। अब हम लोग बात करेंगे प्रोसेस के बारे में, ठीक है। प्रोसेस के बारे में बात करेंगे तो प्रोसेस क्या है देखते हैं, माइक्रो प्रोसेसर, ठीक है, माइक्रो प्रोसेसर, रैम और रोम, ये दोनों क्या होता है? प्रोसेसर होता है, ठीक है। और उसके साथ क्या होता है? मदरबोर्ड। आप देख सकते हैं प्रोसेसर ये यहाँ पे जो है तीन ऑप्शन चार दिया है, माइक्रो प्रोसेसर, रैम, रोम और मदरबोर्ड। उसके अलावा दोस्तों आउटपुट कौन कौन से हैं तो देख सकते हैं मॉनिटर, मॉनिटर आप समझ रहे हैं, मॉनिटर जो स्क्रीन पर आप देखते हैं उसको मॉनिटर हम लोग कहते हैं। और मॉनिटर पर चूंकि हमको दिखाता है, जैसे अभी हम लोग कुछ भी यहाँ पे लिख रहे हैं या पढ़ रहे हैं वो हमको स्क्रीन पर दिखा रहा है, वो एक मॉनिटर है। अब देख सकते हैं प्रिंटर, प्रिंटर सॉरी वो क्या है, एक आउटपुट है, ठीक है। प्रिंटर क्या करता है हमको, जैसे जो स्क्रीन पर भी देख रहे हैं ये चार्ट, इसको हम लोग कंट्रोल पी दबाकर, चूंकि कंट्रोल पी क्या होता है, किसका शॉर्टकट है, प्रिंट का है, तो कंट्रोल पी दबाकर जैसे प्रिंट करेंगे तो प्रिंट करके हमको वो प्रिंटर देगा, तो प्रिंटर क्या हो गया, एक आउटपुट डिवाइस हो गया, ठीक है। स्पीकर से क्या होता है, जो आप सॉन्ग बजाते हैं वो आपको आवाज बाहर निकाल कर देता है, सुनते हैं जिसको आप, तो स्पीकर क्या हो गया, एक आउटपुट डिवाइस हो गया। प्लॉटर, प्लॉटर से बहुत बड़ा बड़ा जो वो होता है प्रिंट मारते हैं उसको प्लॉटर कहते हैं, प्लॉटर भी एक क्या है, तो आउटपुट डिवाइस है। प्रोजेक्टर देखते होंगे बड़ा बड़ा सिनेमा हॉल में या फिर कहीं भी प्रोजेक्टर लगा के कुछ भी चलाया जाता है, वो भी क्या है, एक आउटपुट डिवाइस है। तो आप देख सकते हैं मॉनिटर, प्रिंटर, स्पीकर, प्लॉटर और प्रोजेक्टर, ये सारा क्या एक आउटपुट डिवाइस है।
अब स्टोरेज के बारे में बात करते हैं। फ्लॉपी डिस्क क्या है? एक स्टोरेज है। हार्ड डिस्क क्या है? एक स्टोरेज है। ऑप्टिकल डिस्क क्या है? एक स्टोरेज है। अब देखिए दोस्तों, ऑप्टिकल डिस्क में पूछा जाता है निम्न में से कौन से एक ऑप्टिकल डिस्क है, ठीक है। तो इसमें आप देख सकते हैं सीडी जो होता है, डीवीडी जो होता है और बीआरडी जो होता है, ये ऑप्टिकल डिस्क होता है। अब आपसे पूछा जाएगा एग्जाम में कि निम्न में से कौन से एक ऑप्टिकल डिस्क है, तो इसमें आपको फ्लॉपी डिस्क दे देगा, हार्डवेयर दे देगा, ठीक है, और पेन ड्राइव दे देगा, उसमें एक सीडी या डीवीडी या बीआरडी दे देगा। तो याद रखना है सीडी और डीवीडी तो लोग देखे हैं, जो मतलब 1990 के लोग हैं या 1990, 92, 95 के लोग हैं, वो सीडी डीवीडी को देखे हैं, इसलिए जानते हैं वो ऑप्टिकल डिस्क होता है, ठीक है। लेकिन बीआरडी के बारे में बहुत सारे लोग नहीं जानते हैं, तो याद रखना है बीआरडी भी एक ऑप्टिकल डिस्क ही होता है। उसके बाद पेन ड्राइव क्या है तो स्टोरेज है, जिप ड्राइव क्या है तो स्टोरेज है, टेप ड्राइव क्या है तो एक स्टोरेज है, और मेमोरी कार्ड क्या है तो स्टोरेज है। मेमोरी कार्ड तो बहुत सारे लोग नए जनरेशन के भी देखे हैं, 2000 के बाद 2005 वाले, लेकिन अब तो मेमोरी कार्ड भी खत्म हो गया है। अब तो फोन में ही इतना ज्यादा स्टोरेज रहता है कि मेमोरी कार्ड की आवश्यकता नहीं पड़ती है। नहीं तो पहले जो है दो जीबी का, चार जीबी का, आठ जीबी का, सोलह जीबी का मेमोरी कार्ड आता था और लोग फोन पे यूज करते थे। अब ये सारा लोग जो है कैमरे में यूज करते हैं, बाकी फोन में बहुत सारे कम लोगों के पास दिखेगा। तो दोस्तों ये जो I P O S chart है ये काफी इंपॉर्टेंट है। इनपुट डिवाइस, प्रोसेस, आउटपुट और स्टोरेज, ये काफी इंपॉर्टेंट होने जा रहा है और इससे आपको एक प्रश्न देखने को मिल सकता है। तो उम्मीद करेंगे कि ये सारा चीज आप लोग समझ गए होंगे। अब हम लोग बात करते हैं इनपुट। इनपुट के बारे में हम लोग बात किए हैं, तो आखिर इनपुट डिवाइस क्या होता है इसके बारे में भी जानना हम लोगों को जरूरी है। तो इनपुट डिवाइस वे डिवाइस होते हैं जिनका प्रयोग कंप्यूटर में डेटा को, डेटा तथा निर्देशों को इनपुट के रूप में देने के लिए किया जाता है। इनपुट के रूप में देने के लिए, जैसे हम लोग यहाँ पे अपने कीबोर्ड से लिखते हैं Helping Gourav, जैसे हम लोग दबाएंगे H E L P I N G, वो क्या होगा, इन करेगा, मतलब हम लोग देते हैं और वो फिर उसके बाद दिखता है, तो इनपुट डिवाइस कहलाता है वो, ठीक है। कंप्यूटर में उपयोग होने वाले कई तरह के इनपुट डिवाइस का उपयोग होता है, जिनका प्रयोग हम कई अलग-अलग तरह से इनपुट देने के लिए करते हैं। कंप्यूटर में प्रयोग होने वाला मुख्य इनपुट डिवाइस कीबोर्ड है। मुख्य इनपुट डिवाइस क्या है? कीबोर्ड है, जिसका प्रयोग निर्देशों को टाइप करके देने के लिए किया जाता है। जिसका प्रयोग क्या करते हैं, निर्देशों को हम लोग टाइप करते हैं कि क्या करना है और उसके बाद हम लोग को जो है वो स्क्रीन पर दिखता है, तो उसको हम लोग क्या कहते हैं, इनपुट डिवाइस, वो सारे होते हैं। अब दोस्तों हम लोग उसके आगे बढ़े तो देख सकते हैं यहाँ पे कीबोर्ड के बारे में बताया गया है। कीबोर्ड क्या है? यह एक सबसे ज्यादा प्रयोग की जाने वाली इनपुट डिवाइस है। सबसे ज्यादा जो है कीबोर्ड का इस्तेमाल और माउस का इस्तेमाल होता है, याद रखिएगा, ठीक है। और वैसे तो बहुत सारे चीज का इस्तेमाल होता है, लेकिन यहाँ पे देख लीजिए, ठीक है। यह टाइपराइटर के सिद्धांत पर कार्य करता है। जो कीबोर्ड होता है वो टाइपराइटर के सिद्धांत पर कार्य करता है। इसमें टेक्स्ट, नंबर, सिंबल आदि को कंप्यूटर के अंदर इनपुट किया जाता है, ठीक है। कंप्यूटर के अंदर क्या करते हैं हम लोग, इसको जो है इनपुट करते हैं।
एक स्टैंडर्ड कीबोर्ड में, एक स्टैंडर्ड जो कीबोर्ड होता है उसमें 101 से लेकर 105 की होती है, ठीक है, स्टैंडर्ड कीबोर्ड में। उसके बाद दोस्तों मल्टीमीडिया जो कीबोर्ड आता है इसमें जो है 105 से अधिक की भी जो है उसमें दिया जाता है। अब हम लोग बात करेंगे टेक्नोलॉजी के आधार पर, ठीक है, टेक्नोलॉजी के आधार पर कीबोर्ड कई प्रकार के होते हैं, कीबोर्ड कई प्रकार के होते हैं, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं बहुत सारे कीबोर्ड का यहाँ पे जो एग्जाम्पल दिया गया है, आप देख सकते हैं वायर्ड कीबोर्ड है, वायरलेस कीबोर्ड है, बी रीडर कीबोर्ड है, होलोग्राम कीबोर्ड है, की माउस कीबोर्ड है, ठीक है। ये इसमें बहुत सारा कीबोर्ड दिया गया है। अब इसमें जो दो मुख्य चीजें आप देख सकते हैं, पी एस टू और यू एस बी, ठीक है ना। अब ये क्या है, वायर्ड कीबोर्ड का जो है आप देख सकते हैं उसी के अंतर्गत ये दोनों चीज आता है, ये आपको समझना होगा, ठीक है। उसके बाद दोस्तों अब हम लोग आगे बढ़े तो देख सकते हैं यहाँ पे जो है फिगर के माध्यम से दिखा गया है, ठीक है, वायर्ड कीबोर्ड, वायर वाला जो होता है वायर्ड कीबोर्ड देख सकते हैं, इसमें वायर लगा हुआ है। उसके बाद की माउस होता है, ठीक है, ये की माउस हो गया। उसके बाद दोस्तों हम लोग आगे बढ़ेंगे तो बी रीडर जो है कीबोर्ड यहाँ पे दिखाया गया है, होलोग्राम कीबोर्ड यहाँ पे दिखाया गया है। इसके आप लोग चित्र को देख ले, अगर आपसे बाद में इस चित्र को दिखा दिया जाएगा और पूछा जाएगा कि निम्न में से कौन सा होलोग्राम का चित्र है और इसमें आपको बहुत सारा दिखा दिया जाएगा, तो आपको समझना है कि होलोग्राम कीबोर्ड क्या होता है और कैसा होता है। उसके बाद दोस्तों हम लोग आगे बढ़े तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे माउस की चर्चा की गई है। माउस क्या है, तो यह जी you I interface होता है। अब जी यू आई का फुल फॉर्म क्या है ये मैंने पहले भी क्लास में बताया है और एक बार फिर से मैं आपको बता रहा हूं। क्या होता है, ग्राफिक यूजर इंटरफेस। क्या होता है जी यू आई का फुल फॉर्म, ये पूछे जाने वाला प्रश्न है, ये पूछा जाता है, ठीक है। G U I graphic user interface में सबसे ज्यादा प्रयोग होने वाली पॉइंटर इनपुट डिवाइस है, देख सकते हैं पॉइंटर। अब एक चीज समझ लीजिएगा, आपको माउस को हम लोग जो है ना पॉइंटर डिवाइस के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। बहुत जगह आपको ऑप्शन दिखेगा, ठीक है, निम्न में से कौन से एक इनपुट डिवाइस है और वहां पे माउस नहीं लिखा रहेगा, आपको जो है बहुत सारा आउटपुट का दे देगा, जैसे मैं मॉनिटर दे देगा, स्पीकर दे देगा और भी एक आउटपुट डिवाइस दे देगा और माउस के जगह पे पॉइंट, पॉइंटर दे देगा। तो कंफ्यूज नहीं होना है, पॉइंटर माउस को ही कहते हैं, ठीक है। पॉइंटर इनपुट डिवाइस है, इसमें कुल तीन बटन होते हैं। माउस में देखते हैं तीन बटन होते हैं, राइट, लेफ्ट और बीच वाला बटन, तो उसको बोलते हैं एक लेफ्ट एंड राइट बटन, और बीच वाले को बोलते हैं स्क्रॉल बटन, जिसको हम लोग स्क्रॉल करके पेज को आगे पीछे करते हैं। जैसे एग्जांपल में मैं करके दिखाता हूं, देखिए ये आगे पीछे जो पेज हो रहा है ये हम लोग क्या कर रहे हैं, माउस के बीच वाले बटन से हम लोग कर पाते हैं, जिसको स्क्रॉल बटन कहते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे एक बेसिक चीज मैं आपको बताना चाहूंगा, एक होता है क्लिक, ठीक होता है, एक होता है राइट क्लिक, ठीक है, और बीच वाला। तो देखिए जब क्लिक बोला जाता है ना, जब क्लिक बोला जाता है तो उसको जनरली लेफ्ट, लेफ्ट वाले की को जब हम लोग क्लिक करते हैं तो उसको क्लिक बोला जाता है। और जब राइट बटन आपको दबाने के लिए कहेगा तो कोई भी आपके टीचर आपको बोलेंगे राइट क्लिक, ठीक है, लेकिन लेफ्ट की को कभी भी आपको ये नहीं बोलेगा कि लेफ्ट की दबाइए। लेफ्ट की अगर आपको प्रेस करना है कि ठीक है ना, क्लिक करना है, तो सिर्फ क्लिक करने के लिए अगर कोई कहता है तो समझ लीजिए वो लेफ्ट की को ही क्लिक करने के लिए कह रहा है। अगर आपको कोई राइट क्लिक करने के लिए बोलेगा तो वो आपको बोलेगा कि राइट क्लिक करना है, ठीक है। तो इस चीज को आप लोग समझ लीजिए, ये थोड़ा सा मतलब इंपॉर्टेंट चीज था और बेसिक चीज था जो आपको कहीं देखने को नहीं मिलेगा।
टेक्नोलॉजी के आधार पर माउस कई प्रकार के होते हैं, जैसे कीबोर्ड में आपको दिखाएं उसी तरह माउस में भी है, देख सकते हैं आप, ऑप्टिकल माउस होता है, वायर्ड माउस होता है, ठीक है, वायरलेस होता है, टच पैड होता है, ठीक है, मैकेनिकल माउस होता है, बहुत तरह का दोस्तों माउस होता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं, मैंने आपको दिखा दिया है। अब मैं फिगर के माध्यम से दिखा देता हूँ। देख सकते हैं मैकेनिकल माउस यहाँ पे ये है, ठीक है, ऑप्टिकल वायर्ड माउस जो है ये है। उसके आगे दोस्तों हम लोग बढ़ेंगे तो देख सकते हैं यहाँ पे जो है ऑप्टिकल वायरलेस है, यहाँ पे देख सकते हैं इसमें वायर नहीं होता है, ठीक है, इसमें एक डालना पड़ता है डिवाइस और हो जाता है। टच पैड आप देख सकते हैं ये जो है क्या है, तो ये एक आपका जो है लैपटॉप है और लैपटॉप का टच पैड है, इसको भी माउस ही कहा जाता है। उसके बाद दोस्तों हम लोग आगे बढ़ेंगे तो देख सकते हैं यहाँ पे स्कैनर की चर्चा की गई है, ठीक है दोस्तों, स्कैनर की चर्चा यहाँ पे की गई है। स्कैनर क्या होता है तो देख सकते हैं स्कैनर एक इनपुट डिवाइस है। स्कैनर मैंने आपको स्टार्टिंग बताया जो किसी भी हार्डवेयर का जो होता है, सॉरी हार्ड कॉपी होता है, उसको स्कैन करके कंप्यूटर में लेकर आता है, जिसका प्रयोग हार्डवेयर कॉपी छपे हुए पेज को सॉफ्ट कॉपी में बदलने के लिए किया जाता है। स्कैनर का हम लोग इस्तेमाल यही करते हैं, ठीक है। किसी का सर्टिफिकेट है उसको स्कैन करके उसका फॉर्म भर रहे हैं तो अपलोड करते हैं वेबसाइट पर, तो स्कैन करते हैं, तो इसका उपयोग हम लोग स्कैनर से करते हैं, स्कैन करके सॉफ्ट कॉपी में बदलने के लिए करते हैं। पेपर पर छपी हुई सूचना को स्कैनर जो है कंप्यूटर में सीधे तौर पर इनपुट करता है। स्कैन किए हुए डाटा को सॉफ्टवेयर की मदद से एडिट कर सकते हैं। सॉफ्टवेयर की मदद से हम लोग इसको एडिट कर सकते हैं। अब ऐसा बहुत सारा सॉफ्टवेयर हो गया है कि आप किसी भी चीज को स्कैन करके फिर जो है एडिट कर सकते हैं। और यहाँ पे देख सकते हैं ये स्कैनर का जो है आपको चित्र जो है दिया गया है। अब दोस्तों मैं आपको बताना चाहूंगा ये स्कैनर जो है बहुत लोग देखे होंगे, बहुत लोग नहीं है, यही इस स्कैनर है। पहले जो है स्कैनर अलग आता था, प्रिंटर अलग आता था, लेकिन आज के दौर में जो डिवाइसें बन रही है वो स्कैनर और प्रिंटर दोनों का काम कर रही है, यानी कि उसमें स्कैनर भी इंक्लूड कर दिया गया है, जोड़ दिया गया है और प्रिंटर भी काम कर रहा है। लेकिन ये जो आप डिवाइस देख रहे हैं ये बहुत कम लोग पहले देखे होंगे, पहले ऐसा ही चलता था, सिर्फ स्कैनर स्कैन ही करेगा, आज के दौर में मिलता है, ठीक है। तो ये आप लोग उम्मीद करेंगे कि आप लोग समझ गए होंगे। अब हम लोग बात कर लेते हैं OMR के बारे में। OMR का फुल फॉर्म होता है ऑप्टिकल मार्क रीडर, जैसा कि मैंने आपको स्टार्टिंग बताया। यह एक ऐसी डिवाइस है जो OMR सीट पर पेंसिल या पेन के चिन्ह की उपस्थिति और अनुपस्थिति को जांचती है। मैं आप सभी को बताना चाहूंगा कि ये मैं जो आज का क्लास में आप सभी को दे रहा हूं काफी इंपॉर्टेंट है और आप नोट कर लीजिए, अभी इस वीडियो को नोट कर लीजिए कि आपको इससे एक ना एक प्रश्न देख, देखने को मिल सकता है आपके एग्जाम में, याद रखिएगा आप लोग। OMR क्या है? ऑप्टिकल मार्क रीडर है। यह एक ऐसी डिवाइस है जो OMR सीट पर पेंसिल या पेन के चिन्ह की उपस्थिति और अनुपस्थिति की जांचती है, उसको क्या करता है, जांचता है, ठीक है। आप देख सकते हैं मशीन केवल जो है OMR सीट को जांचती, जांचती है। आजकल इसका प्रयोग जो है आप देख सकते हैं बहुत सारे एग्जामिनेशन कंपटीशन का जो एग्जाम होता है उसके एग्जामिनेशन की आंसर बुक को चेक करता है। बहुत सारा एग्जाम जो होता है उसका क्या करता है, आंसर को चेक करता है, ठीक है। इसका प्रयोग से कम समय में सही परिणाम आ जाता है। इसके प्रयोग से क्या होता है, जो अब OMR सीट पर जो एग्जाम होता है उससे क्या होता है, पहले मैनुअली सब चेक करते थे टीचर, अब क्या होता है कि बहुत सारे कंपटीशन एग्जाम में बहुत सारे स्टूडेंट बैठते हैं, तो क्या होता है कि बहुत सारा OMR सीट होता है, उसको जो है इसकी इसकी सहायता से जो है ओएमआर की सहायता से बहुत कम समय में जांच लेते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे यहाँ पे एक इसका जो है फिगर भी दिया गया ओएमआर सीट का, और ये है ये इसको जो है इसमें डाला जाता है और डाल करके स्कैन किया जाता है, स्कैन करके राइट आंसर रॉन्ग आंसर करके फिर इसको बाहर कर दिया जाता है। तो आप देख सकते हैं आज हम लोग पेज नंबर 26 तक कवर कर लिए हैं। उम्मीद करेंगे दोस्तों कि आज का वीडियो आपको काफी पसंद आया होगा और आज के वीडियो से आपके एग्जाम में एक ना एक प्रश्न लड़ेगा ऐसा मुझे लग रहा है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो को आप लोग बहुत अच्छे से देखे होंगे, बहुत अच्छे से समझे होंगे। अगर किसी तरह का कोई कंफ्यूजन है तो दोबारा इसको देख लीजिएगा और अपने दोस्तों के पास आज के इस वीडियो को अधिक से अधिक आप लोग शेयर कर दीजिएगा, क्योंकि दोस्तों आज का वीडियो काफी इंपॉर्टेंट है। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं फिर से आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर। जय हिंद, वंदे मातरम।